Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel LWD Job में। N.C.E.R.T से तीन नए विज्ञापन जारी किए गए हैं vacancy से रिलेटेड। इसमें जो है योग्यता केवल MASTER DEGREE किए हुए कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। MASTER DEGREE अगर आपने सोशल साइंस के किसी सब्जेक्ट्स में किया है, जैसे history, political science, geography, economics, commerce में किया है, या फिर आपने कंप्यूटर साइंस में या मैथमेटिक्स में MASTER DEGREE हासिल किया है, तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। बीएड या एमएड की ज़रूरत इसमें नहीं है। और बाकी जो है डिटेल में एडवर्टीज़मेंट में देखेंगे, तीनों विज्ञापन के बारे में इस वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा। अंत तक वीडियो के बने रहें। तो हो सकता है तीनों विज्ञापन में कहीं ना कहीं जो है किसी के लिए सब्जेक्ट vacancy हो। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद N.C.E.R.T की। इसमें जो है अनाउंसमेंट सेक्शन में वैकेंसीज जो है इस पर क्लिक कर लेंगे और वैकेंसीज में प्रोजेक्ट स्टाफ पर आप लोगों को तीनों नए विज्ञापन दिखेंगे। इसमें जो है सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ, यहाँ पर MASTER DEGREE सोशल साइंस के किसी सब्जेक्ट में history, political science, geography, economics, commerce 55% या इससे अधिक मार्क्स आपके होने चाहिए। 40 ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, vacancy, अम, जो है जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की है। आपने केवल MASTER DEGREE किया है तो 35,000 यानी नॉन नेट वाले कैंडिडेट 35,000 इसमें सैलरी रहेगी। जिनका नेट या पीएचडी क्लियर है तो उनके 37,000 per month जो है सैलरी रहने वाली है। केवल इंटरव्यू के बेस पर ही जो है सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को पहुँचना होगा, आपको कहीं पर भी जो है फॉर्म फिल करके भेजना नहीं है, आप लोगों को डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए पहुँचना है। ये एड्रेस है room number 4, third floor, Janaki Amal block, N.C.E.R.T Shri Aurobindo Marg, new Delhi 16। ठीक है, बस अपने जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में रजिस्ट्रेशन के, अ, समय पहुंच जाएं, जो कि 9 बजे से स्टार्ट होगा। ये तो पहला विज्ञापन रहा। और ये जो है the department of education of social science की तरफ से था। अब दूसरा देख लेते हैं। दूसरा जो विज्ञापन है इसमें जो है MASTER DEGREE जिन्होंने 55% मार्क्स के साथ में मैथमेटिक्स से किया है और 2 साल का उनका रिसर्च में या फिर टीचिंग में कहीं पर भी आपने 2 साल पढ़ाया है, ठीक है, एनी अदर एकेडमिक एक्सपीरियंस आपका 2 साल का है, तो आप यहाँ पर senior research, senior research associate mathematics के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें इंटरव्यू की date जो है 11/11/2024 रहने वाली है। ठीक है, और बस इतना ही इसमें चाहिए, MASTER DEGREE बस, और कुछ नहीं। तो MASTER DEGREE अगर आपका है और आपने नेट या पीएचडी कुछ भी नहीं किया है, 40,000 जो है per month इसमें सैलरी रहेगी। इसमें एज जो है वो 45 ईयर है। date और टाइम जो है यहाँ लिखा है 11 नवंबर 2024 को 11 बजे, रजिस्ट्रेशन 9 बजे होगा और आपको इस जगह पहुंचना है, D E K N C R T Shri Aurobindo Marg, new Delhi 110016।
थर्ड देख लेते हैं। थर्ड में जो सब्जेक्ट हैं तो इसमें काफ़ी सब्जेक्ट हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने कॉमर्स में किया है, अकाउंटेंसी में, बिजनेस स्टडीज़ में, कंप्यूटर साइंस में, या साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में, मैथमेटिक्स में, सोशल साइंस की geography, इकोनॉमिक्स में, एजुकेशन में किया है MASTER DEGREE, या एजुकेशनल टेक्नोलॉजी में किया है, कंप्यूटर एप्लीकेशन में किया है, IT में किया है, स्टैटिस्टिक्स में किया है, इंग्लिश हिंदी में भी अगर किया है, या फिर आठवीं अनुसूची में जो भाषाएँ हैं उनमें किसी भी भाषा में अगर आपने MASTER DEGREE किया है, 55% मार्क्स या इससे अधिक होने चाहिए बस, ठीक है। इसमें बी एड एम एड जो है ज़रूरत नहीं है, अगर आपने किया हुआ है तो अच्छी बात है। अपना जो है आ, ये डिग्री जो आपने हासिल की है तो इसको ज़रूर लेके जाएँ इंटरव्यू के समय। बाकी जो है इसमें MASTER DEGREE केवल अगर है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एसेंशियल क्वालिफिकेशन ये होनी ज़रूरी है। इसमें इंटरव्यू का टाइम है 7 नवंबर 2024। विदाउट नेट वाले 35,000 सैलरी रहेगी, जिनका नेट क्लियर है 37,000 रहेगी। ये जो है इसमें जूनियर प्रोजेक्ट फेलो के 23 vacancy है, नंबर ऑफ vacancy इसमें 23 है, ठीक है। तो ऐसे ही जो है प्रोजेक्ट निकलते रहते हैं N.C.E.R.T में। इसमें 40 ईयर है और तो इसमें date ऑफ इंटरव्यू बता दिया है 7 नवंबर 2024। एड्रेस क्या रहेगा, तो इसमें जो है एड्रेस जो थर्ड विज्ञापन जो हम पढ़ रहे हैं इसमें रहेगा the section officer planning and research division, room number 242, C I E T second floor, Chacha Nehru Bhawan, C I E T N C R T New Delhi 110016। बस, तो कहीं पर भी भेजना नहीं है, कोई फीस नहीं है, बस आप लोगों को पहुंचना है। और ये जो प्रोजेक्ट इनके रहते हैं ये 3 या 4 मंथ के या कभी 6 मंथ के होते हैं। जैसे ही ये complete हो जाते हैं आप नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट होगा उसमें अप्लाई कर दें, या फिर एक जो एडवर्टीज़मेंट है उसमें लिखा भी गया है, अगर आपका ये प्रोजेक्ट का जो समय दिया हुआ है कि 31 मार्च 2025 तक आपका रहने वाला है इस प्रोजेक्ट का, ठीक है, ये पूरा हो जाता है तो उसके बाद जो है आगे दोबारा से जो है आप लोग इंटरव्यू दें, इसी में हो जाएं और आगे बढ़ा भी देते हैं, लिखा हुआ है, ठीक है, तो इस तरीके से। तो आप job करना चाहते हैं N.C.E.R.T में, लगातार job करना चाहते हैं यहीं पर, सैलरी काफ़ी अच्छी यहाँ पर रहती ही है। तो जैसे ही एक प्रोजेक्ट complete होता है आप दूसरे के लिए अप्लाई कर दें। चलिए, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।